Jyotish aur jeevan में आपका स्वागत है। श्री गुरु चरणों में नमन कर श्री गणेश की वंदना करता हूँ। आज हम चर्चा करते हैं रुद्राक्ष के ऊपर। नाम से ही प्रतीत होता है रुद्राक्ष अर्थात रुद्र के अक्ष, अक्ष अर्थात आंसू, भगवान शिव के रुद्र के आंसू। शक्ति के हवन कुंड में कूद करके प्राण देने के बाद भगवान शिव उनके शव को लेकर के व्यथित रूप में जब इधर उधर मारे मारे फिर रहे थे, उस समय उनकी आंखों से जहाँ जहाँ पर आंसू गिरे वहाँ पर एक वृक्ष उत्पन्न हुआ। उस वृक्ष के फल को ही रुद्राक्ष कहते हैं। सबसे पहले हम चर्चा कर लेते हैं रुद्राक्ष के आधुनिक रूप में वैज्ञानिक महत्व के ऊपर, जो सबके लिए हितकारी हो सकता है। वो ये कि वो उष्ण प्रकृति है उसकी, और उसको यदि धारण किया जाए तो वो हमारे जो हमारा ब्लड प्रेशर है, बीपी, उसको नियंत्रित करता है। जिन्हें उच्च रक्तचाप की शिकायत हो उन्हें रुद्राक्ष की माला अवश्य धारण करना चाहिए, उनके लिए वो बहुत हितकारी रहती है। आते हैं आध्यात्मिक महत्व के ऊपर। जितने भी मंत्र हैं शिव शक्ति से संबंधित विशेष करके, उन सभी मंत्रों में तुरंत सिद्धिदायी रुद्राक्ष की माला मानी जाती है। रुद्राक्ष की माला पर सभी प्रकार के मंत्र जप किए जा सकते हैं। वैष्णव मंत्रों में वैसे विशेष रूप से तुलसी की माला प्रशस्त होती है, लेकिन शाबर मंत्र जितने भी हैं सब मंत्र रुद्राक्ष पर विशेष फलदायी होते हैं। जो माला जप के काम में ली जाती है उस माला को गले में धारण नहीं करना चाहिए। गले में धारण करने की माला अलग होनी चाहिए, जप की माला अलग से गोमुखी में संभाल कर सुरक्षित रखनी चाहिए। गुरु में, मंत्र में, देवता में और माला में, इन चारों में कोई भेद नहीं होता है, चारों समान रूप से सम्मानित होते हैं। इसलिए कभी भी जप की माला को गले में धारण नहीं करना चाहिए। एक मुखी से लेकर के इक्कीस मुखी तक रुद्राक्ष प्राप्त होते हैं। एक मुखी रुद्राक्ष साक्षात शिव का स्वरूप माना जाता है। बहुत महत्व है एक मुखी रुद्राक्ष का, जो आसानी से उपलब्ध नहीं होता, मिलता है तो महंगा मिलता है। दो मुखी रुद्राक्ष शिव और शक्ति के प्रतीक माने गए हैं। तीन मुखी रुद्राक्ष को ब्रह्मा, विष्णु, महेश त्रिदेव का प्रतीक माना जाता है। इस तरह से नौ मुखी रुद्राक्षों की चौदह मुखी तक रुद्राक्ष मिल जाते हैं आसानी से। इक्कीस मुखी रुद्राक्ष बहुत दुर्लभ होता है, मुश्किल से मिलता है।
panch_mukhi_Rudraksha सहजता से उपलब्ध है, इसलिए panch_mukhi_Rudraksha सभी को धारण करना चाहिए। श्रावण मास में अभिषेक करते समय शिव के ऊपर शिया जलरे के आसपास रुद्राक्ष को रख करके और शिव मंत्रों का जप करना चाहिए। शिव के साथ साथ उनका रुद्राक्षों का भी अभिषेक होता रहेगा। विशेष करके जो महामृत्युंजय मंत्र है, ओम त्र्यंबकम यजामहे सुगंधिम पुष्टिवर्धनम उर्वारुकमेव बंधनान मृत्योर्मुक्षीमामृतात्, ये जो मंत्र है महामृत्युंजय, इससे अभिमंत्रित रुद्राक्ष_की_माला धारण करना स्वास्थ्य की दृष्टि से बहुत लाभकारी रहता है। अब हम चर्चा करते हैं रुद्राक्ष के बाद धारण करने में कौन-कौन सी सावधानियां क्या-क्या बरती जानी चाहिए। साक्षात शिव का स्वरूप है, शिव का अंश है, उनका आंसू जैसा, उनका अस्तित्व शिव के समान है, वो महत्वपूर्ण, इसलिए उसकी शुद्धता का पूरा ध्यान रखना चाहिए। एक बाल्टी पानी में यदि एक बूंद अमृत की डाल दी जाए तो हम समझेंगे ये पुनः वास्तविकता यही है, पूरा पानी वो अमृतमय हो गया। एक बाल्टी पानी में यदि एक बूंद विष की डाल दी जाए तो पूरा पानी विषैला हो गया। इसलिए कई बार हम जब ग्रहण वगैरह की स्थिति बनती है और किसी पवित्र नदी पर स्नान करने नहीं जा पाते, घर में ही स्नान करते हैं, तो उस हमारे स्नान की बाल्टी में हम गंगा जल मिलाते हैं। यह धारणा कि वो पूरा जल गंगा जल के समान पवित्र हो गया है, होता है, हम वैसा ही करते हैं। फिर जब जल के अंदर रुद्र का आंसू गिरेगा, क्या वो जल रुद्र के आंसू के समान नहीं हो जाएगा? निश्चित रूप से हो जाएगा। रुद्राक्ष क्या है? शिव के आंसू हैं। और कौन है ऐसा जो रुद्र के आंसुओं में स्नान करने का सामर्थ्य रखता हो? कोई नहीं, किसी में इतना सामर्थ्य नहीं, इतनी शक्ति नहीं कि वो रुद्र के आंसुओं में स्नान कर सके। इसलिए कभी भी स्नान करते समय रुद्राक्ष_की_माला गले में नहीं होनी चाहिए। यदि हम रुद्राक्ष_की_माला धारण करते हैं तो स्नान के समय उस माला को उतार देना चाहिए। हमारी संस्कृति, हमारे सनातन धर्म में ही एक ऐसे देवता की कल्पना की गई है जिसका आधा शरीर पुरुष का और आधा स्त्री का है, अर्धनारीश्वर। विश्व के किसी धर्म में अर्धनारीश्वर की कल्पना नहीं है सिवाय सनातन धर्म की। एक ऐसा प्रतीक जिसमें, जिसका आधा स्वरूप स्त्री का, आधा पुरुष का। भगवान शिव को कामारी कहा गया है। कामदेव को भस्म कर दिया उसने, उन्होंने कामदेव को भस्म किया, इसलिए उन्हें कामारी कहा गया।
क्या तात्पर्य है इसका? काम को भस्म करने का अर्थ होता है ब्रह्मचर्य को, वास्तविक रूप से ब्रह्मचर्य को प्राप्त होना। और वास्तविक वास्तविक रूप से कोई भी व्यक्ति, कोई भी स्त्री या कोई भी पुरुष ब्रह्मचर्य को कब प्राप्त कर सकता है, उसी का प्रतीक है ये अर्धनारीश्वर। समझते हैं जरा इसको। प्रत्येक पुरुष के अंदर एक स्त्री निवास करती है, उसकी कल्पना में, उसके अंतर में एक स्त्री का प्राकृतिक रूप, प्राकृतिक रूप से निवास है और प्रत्येक स्त्री में एक पुरुष निवास करता है। बाहरी जगत में जब किसी स्त्री को अपने अंतर के पुरुष से मिलता हुआ पुरुष बाहर दिखाई दे जाता है तो वह स्त्री उस पुरुष के प्रति अनुराग अनुभव करने लगती है। ऐसे ही जब किसी पुरुष को बाहर संसार में कोई स्त्री अपने अंतर की स्त्री के अनुरूप दिखाई दे जाती है तो वो पुरुष उसके प्रति अनुराग महसूस करने लगता है, उसके प्रति प्रेम में पड़ जाता है। अब जब कोई पुरुष साधना से अपने अंतर उतरता है और उसका मिलन जब अपने अंतर की स्त्री से हो जाता है तो फिर बाहरी जगत की सारी स्त्रियां उसके लिए स्त्रियां ही नहीं बचती, तब वो वास्तविक रूप से ब्रह्मचर्य को उपलब्ध होता है। ऐसे ही जब किसी स्त्री के कोई स्त्री अपनी साधना से अंतर उतर के अपने अंतर के पुरुष से परिचित हो जाती है, जब उसका मिलन अपने अंतर के पुरुष से हो जाता है तब वो वास्तविक ब्रह्मचर्य को उपलब्ध होती है। उसका सबसे बड़ा जो उदाहरण ताज़ा है, ज़्यादा समय नहीं हुआ, वो है मीरा। मीरा ने साधना से अपने अंतर उतर उतर करके अपने अंतर के पुरुष को, जिसे मीराबाई ने कृष्ण के स्वरूप में देखा, उनसे परिचित होने के बाद फिर बाहरी पुरुष पुरुष ही नहीं बचे, फिर पति पति नहीं रहा। पति जब पुरुष है ही नहीं, जब कोई व्यक्ति जब बाहर कोई सांसारिक पुरुष पुरुष है ही नहीं तो उसे पति रूप में वो कैसे स्वीकार करती है? यही कारण है कि कृष्ण को मीराबाई ने पति के रूप में पूजा। ऐसे ही जब कोई भी स्त्री या कोई भी पुरुष अपने अंतर की स्त्री से परिचित होकर के मिलन में स्थिति में आता है तो वास्तविक ब्रह्मचर्य घटित होता है। यही रहस्य है भगवान शिव के अर्धनारीश्वर स्वरूप का। वो शक्ति और वो शिव अपने अंतर से मिलन परिचित और वो प्रतीक हैं इसी स्वरूप के। मैं प्रार्थना करता हूँ भगवान शिव से और मातेश्वरी शक्ति से कि वो आप सब पर कृपा करें। इसी प्रार्थना के साथ इस वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं कुछ विशेष जानकारी के साथ अगले वीडियो में। नमस्कार, प्रणाम।